मनीश सोधिया जी को आज एक पूरी तरह से फर्जी और जूटे केस में फसा के उनको गिरफ्तार किया गया है मनीश जी एक इमानदार देश भक्त और साहसी व्यक्ति हैं जो 24 गंटे देश की सेवा में लगे रहते हैं पूरा देश देख रहा है कि किस तरह से उन्होंने गरीबों के बच्चों को अच्छा भविश्य देने के लिए उन्हें अच्छी शिक्षा देना शुरू किया था पिछले 75 साल में शायद ये पहला शक्स है जिसने हर गरीब के घर में एक उमीद जताई थी रिक्षे वाला मजदूर किसान गरीब आदमी कि उसका बच्चा भी बढ़ा हो कि उसको अच्छा भविश्य मिल सकता है सरकारी स्कूलों का काया कल्ब किया था एक शरीफ आदमी है मनीश उनको आज इन्हों ने गिरफ़तार कर लिया तो हम देख रहे हैं किस तरह से पूरे देश के अंदर शरीफों को देश भक्तों को अच्छे लोगों को इमानदार लोगों को तो पकड़ पकड़ के जेल में डाल रहे हैं और जो जिन लोगों ने अर्बों खर्बों रुप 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 लूट लिये बैंकों के और इनके वो इनके दोस्त हैं उनके खिलाफ कोई अक्शन नहीं होता वो खुले हाम घूम रहे हैं उनको नोटिस देने की भी हिम्मत नहीं है नोगों की क्योंकि वो इनके दोस्त ह पूरा देश देख रहा है, लोग देख रहे हैं, और लोग ही इसका जवाब देंगे, मैं और मान साब अभी उनकी वाइफ से मिलके आ रहे हैं, उनकी वाइफ को काफी सीरियस बिमारी है, मल्टिपल स्क्लेरॉसिस, जिसमें ब्रेन जो है वो धीरे धीरे ब्रेन का कंट्रोल बॉड़ी के उपर खतम होता जाता है, मनीश के जो बेटे हैं वो अभी बाहर पड़ रहे हैं, तो उनके घर में अकेली हैं वो, और मनीश जी उनका ख्याल रखा करते थे, पर हमने उनको सांत्वना दिया है कि चिंता करने की बात नहीं है, आपके पती बहुत सासी हैं, दे पूरे देश को मनीश जी के उपर गर्व है, और हम सब एक परिवार की तरह हैं और सब उनका ख्याल रखेंगे, देश के एक करांतिकारी शिक्षा मंत्री के तौर पर जाने जाते, और आपी के भाईचारे से एक पत्रकार होते हुए, अपना सारा कैरियर छोड़ कर, पत्ते केस में गर्वतार किया है, मैं कहूंगा जे मनीश से सोधिया की गर्वतारी नहीं है, लाखों बच्चों के बवेश्य की और उनकी उच्चे सिक्षा की अबमानना है, क्योंकि सकूलों में अक्सर लिखा रहता है, अगर आप छोटों के लिए सकूल बना दोगे, तो नहीं चाते के देश शिक्षत हो, वो नहीं चाते के देश के लोग युवा उच्चिस तरीय जो शिक्षा है वो देश में लें, क्योंकि उनको पता है, अगर वो पढ़ गए वो सोचने लगेंगे, सोचने लगेंगे तो जो हमारा नफरत का एजंडा है, उसको समझने लग मनीश जी को नहीं, पूरे देश में कोई भी देश के लिए बोलेगा, कोई भी इनके खिलाफ तो अगर कोई किसी कॉमेडियन ने कमेंट कर दिया था, उसको भी पकड़ लिया था, तो मतलब ये नहीं चाहते के हमारी मर्जी के बेना कुछ हो, लोकतंतर में ऐसा संबब नहीं हैं, हमारा देश एक गुलदस्ता है, तरह तरह के फूल हैं, हर फूल का अपना रंग है, हर फूल के अपनी खुश्बू है, लेकिन ऐसा करके बीजेपी जो है, वो ड्राना चाहती है, हमारी टीम को तोड़ना चाहती है, कि ये इनकी टीम आमाली पाटी की बहुत अच्छी बन गई है, ये गुजरात में भी गए, वहां 13% बोट लेके आए, ये पूरे देश में जाते हैं और हमारे बारे में बोलते हैं, अंदर किसको होना चाहिए था, अंदर होना चाहिए था जो LIC खा गए, जो बैंकों का पैसा खा गए, जिनके बारे में पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है, अंदर उनको जाना चाहिए था, लेकिन वो खुले में घूम रहे हैं और जहाजों में जो है, वो ट्रेबल कर रहे हैं, और देश में स्कूल खोलने वालों को, और दिल्ली का बजट 24,000 क्रोड से 25,000 क्रोड तक लेके जाने वालों को, देश की, दिल्ली से निकली है, रामलीला ग्राउंड से निकली है, हम किसी और पार्टी से निकाले हुए जा छोड़ कर आए हुए, वो बैसे पॉलिटिशनों की पार्टी नहीं है, हम लोग अलगलत फील्ड से आये हैं, अरविन केजरिवाल जी, एक इंकम टेक्स कमिशनर थे, मनीश जी, ब जबर्दस्त हम विरोध भी करेंगे, लेकिन डरालें जितना इन्होंने डराना है, बाज उतना ही उपर उड़ता है, जितनी हवा उसके